नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं DESH_PRADESH और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। देश की आर्थिक राजधानी मुंबई एक बार फिर शर्मसार हुई है। इस संभ्रांत नगरी में एक लड़की के साथ दुष्कर्म कर हत्या करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। वहीं मंत्री नवाब मलिक अब डिफेंसिव नजर आ रहे हैं। एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े पर लगातार हमला करने वाले मलिक ने आरोप लगाया है कि उन्हें झूठे मामले में फंसाए जाने का प्रयास किया जा रहा है। दूसरी तरफ प्रदेश सरकार के वेतन वृद्धि के फैसले के बाद भी एसटी के कर्मचारियों की जारी हड़ताल पर राज्य के परिवहन मंत्री अनिल, अनिल परब ने कड़ी नाराजगी जताई है। उन्होंने aaj tak का अल्टीमेटम देते हुए कड़ी कार्रवाई की चेतावनी दी है। इसी बीच क्रूज ड्रग्स मामले में एक और पंच सोनू म्हस्के ने दावा किया है कि एनसीबी अधिकारियों ने उसे सादे कागजों और सीलबंद लिफाफे पर हस्ताक्षर कराए, उसे पढ़ने तक का समय नहीं दिया। इसके अलावा कोरोना के बदलते स्वरूप के बीच मुंबई वैक्सीनेशन को लेकर परेशान है। एक तरफ रफ्तार धीमी पड़ी हुई है तो दूसरी तरफ पहली खुराक लेने के बाद अनेक लोग गायब हैं। प्रदेश के इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मुंबई एक बार फिर शर्मसार हुई है। इस संभ्रांत नगरी में एक लड़की के साथ दुष्कर्म कर हत्या करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। कुर्ला इलाके में स्थित एक खाली इमारत में लड़की से रेप के बाद उसकी हत्या कर शव छोड़ दिया गया। शव से बदबू आने के बाद आसपास के लोगों ने पुलिस को इसकी जानकारी दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई शुरू की। फिलहाल मामले में किसी की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। पुलिस ने अज्ञात आरोपी के खिलाफ धारा 302 के तहत मामला दर्ज किया है। पुलिस जल्द ही इस मामले का पर्दाफाश करने की तैयारी में जुटी है। गौरतलब है कि इसी साल सितंबर महीने में कुर्ला इलाके में एक युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म की वारदात हुई थी। बेहोशी की हालत में लड़की को अस्पताल में पहुंचाया गया था। साकीनाका इलाके में एक ऑटो के अंदर युवती के साथ पहले दुष्कर्म किया गया और फिर उस पर हमला किया गया। आरोपियों ने बर्बरता की सारी सीमाएं पार कर महिला के निजी अंगों में लोहे की रॉड डाल दी। महिला की हालत बेहद नाजुक बन गई थी। गंभीर हालत में महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पुलिस ने इस मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया था। एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े और एनसीपी नेता नवाब मलिक मामले में नया मोड़ लाया है।
अब नवाब मलिक ने आरोप लगाया है कि उन्हें झूठे मामले में फंसाए जाने का प्रयास किया जा रहा है। नवाब मलिक ने कहा कि उन्हें भी महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की तरह झूठे मामले में फंसाया जा सकता है। एनसीपी नेता का यह बयान तब सामने आया जब एक दिन पहले उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर दो लोगों की फोटो पोस्ट की थी। नवाब मलिक ने ट्वीट में लिखा था कि उनके घर व स्कूल की रेकी की जा रही है। पिछले कुछ दिनों से ये दोनों शख्स एक गाड़ी में सवार होकर उनके घर की ओर रेकी कर रहे हैं। उन्होंने ट्वीट में कहा था कि अगर किसी को मेरे बारे में जानकारी चाहिए तो मैं सारी जानकारी देने के लिए तैयार हूँ। नवाब मलिक ने कहा कि इसके खिलाफ वे मुंबई पुलिस कमिश्नर और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से शिकायत करेंगे और उनसे पूरे मामले की जांच करने की मांग करेंगे। एक अन्य सवाल के जवाब में नवाब मलिक ने कहा कि राज्य में महाविकास आघाड़ी सरकार बनने के बाद विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल लगातार सरकार गिराने की भविष्यवाणी कर रहे थे, लेकिन सरकार नहीं गिरी। अब राणे ने भविष्यवाणी करने की जिम्मेदारी ली है, लेकिन राज्य सरकार अपना पांच साल का कार्यकाल पूरा करेगी। किसी के सपने से सरकारें नहीं गिरा करती है। प्रदेश सरकार के वेतन वृद्धि के फैसले के बाद भी एसटी के कर्मचारियों की जारी हड़ताल पर राज्य के परिवहन मंत्री अनिल परब ने कड़ी नाराजगी जताई है। बता दें कि कर्मचारी एसटी महामंडल का राज्य सरकार में विलय करने की मांग पर अड़े हुए हैं। इससे मद्देनजर परब ने हड़ताल के गतिविरोध को तोड़ने के लिए एसटी कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की। परब ने कहा कि यदि वेतन बढ़ोतरी के बाद हड़ताल जारी रहेगी तो सरकार को फैसले पर दोबारा विचार करना पड़ेगा। परब ने यह भी कहा, एसटी कर्मचारियों के काम पर लौटने के बाद वेतन श्रेणी की असमानता को दूर कर लिया जाएगा। परब ने चेतावनी भरे लहजे में कहा कि शनिवार तक काम पर लौटने वाले कर्मचारियों का निलंबन वापस ले लिया जाएगा, लेकिन इसके बाद काम पर न लौटने वाले कर्मचारियों के खिलाफ सख्ती से कार्रवाई की जाएगी। इसी बीच शुक्रवार को राज्य भर में एसटी के ग्यारह हजार चार सौ उनसठ कर्मचारियों ने सेवाएं दी, जबकि अस्सी हजार सात सौ सत्रह कर्मचारी हड़ताल में शामिल रहे। विभिन्न जिलों में एसटी के सैंतीस डिपो में बसों की आवाजाही रही। वहीं एसटी के 3,215 कर्मचारियों को निलंबित किया गया है, जबकि 1,226 कर्मचारियों की सेवा समाप्त कर दी गई है। क्रूज ड्रग्स मामले में एक और पंच सोनू महस्के ने दावा किया है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारियों ने उससे सादे कागजों और सील बंद लिफाफे पर हस्ताक्षर कराए। इसके अलावा जिन कागजों पर कुछ लिखा हुआ था उसे पढ़ने का समय नहीं दिया। सोनू म्हस्के ने विशेष एनडीपीएस कोर्ट में शपथ पत्र देकर यह दावा किया है। म्हस्के का दावा है कि अधिकारियों ने उसे फर्जी मामले में फंसाने और गिरफ्तार करने की धमकी दी और चार ऐसे कागजों पर हस्ताक्षर कराए जिन पर हिंदी में कुछ लिखा हुआ था। इसके अलावा दो सादे कागजों पर हस्ताक्षर कराए गए। दरअसल क्रूज ड्रग्स मामले में कार्रवाई के बाद एनसीबी ने इस मामले में 5 अक्टूबर को अचित कुमार नाम के व्यक्ति के घर छापेमारी कर ड्रग्स बरामद करने का दावा किया था।
अपने वकील अजय भिसे के जरिए अदालत में दिए गए शपथ पत्र में मस्के ने बताया है कि 5 अक्टूबर को उसे एक व्यक्ति ने फोन किया। उसने खुद को एनसीबी अधिकारी बताया और उसे फ्लैट में बुलाया। यहां पहुंचने के बाद उसे धमकी देकर उससे हस्ताक्षर कराए गए। मस्के उसी इमारत में व्यवस्थापक के तौर पर काम करता था, जिसमें अचित रहता था। इससे पहले प्रभाकर साइल नाम के पंच ने भी एनसीबी पर इसी तरह का आरोप लगाते हुए अदालत में शपथ पत्र दाखिल किया था। मुंबई में इन दिनों वैक्सीनेशन की रफ्तार धीमी पड़ी हुई है। वैक्सीनेशन सेंटरों पर लगने वाली भीड़ अब गायब हो चुकी है। वैक्सीनेशन के कम होने की प्रमुख वजह लोगों का वैक्सीनेशन केंद्रों पर न आना बताया जा रहा है। वहीं अकेले मुंबई में कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक ले चुके करीब पौने पाँच लाख लाभार्थी दूसरी खुराक लेने से चूक गए हैं। इन्हें खोजने का काम वार्ड स्तर पर बने वॉर रूम को सौंपा गया है। अब तक किए गए कॉल्स और डोर टू डोर दस्तक में पचास हजार लाभार्थियों के मुंबई से बाहर दूसरा डोज लेने की बात सामने आई है। बीएमसी के अतिरिक्त आयुक्त सुकेश काकानी ने बताया कि मुंबई में करीब चार लाख तिहत्तर हजार ऐसे लाभार्थी हैं जो पहली खुराक लेने के बाद दूसरी खुराक का समय आने के बाद भी टीके लगवाने के लिए टीकाकरण केंद्रों पर नहीं पहुंचे हैं। काकानी ने बताया कि दूसरा डोज लेने के लिए केंद्र पर न पहुंचने वाले सभी लाभार्थियों को तलाशने का जिम्मा वार्ड वॉर रूम को सौंपा गया है। हर वार्ड में 20 से तेईस हजार लाभार्थी है जो दूसरा डोज लेने नहीं आए हैं। कोविड वैक्सीन लेने के लिए Aadhaar, voting ID, PAN card व अन्य में से एक प्रूफ जरूरी है, लेकिन मुंबई में कई लोग ऐसे भी हैं जिनके पास कोई भी प्रमाण पत्र नहीं है। टीकाकरण के शुरुआत में बिना प्रमाण वाले लोगों को वैक्सीन नहीं दी जा रही थी। इसके बाद बीएमसी ने मुंबई में रह रहे हर एक व्यक्ति को कोविड से सुरक्षा देने की योजना बनाई। विशेष टीकाकरण मुहिम के तहत ऐसे लोगों का भी टीकाकरण किया गया जिनके पास कोई प्रमाण पत्र नहीं है।
सीबीआई को भ्रष्टाचार के एक मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज एस एन शुक्ला पर मुकदमा चलाने की मंजूरी मिल गई है। तो उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में पूर्व विधायक दलजीत सिंह के घर से लगभग 22 लाख रुपए की नकद और 2 किलो सोना बरामद होने की बात कही जा रही है। इसी बीच बिहार में एक शिक्षक ने हद कर दी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य के सभी सरकारी कर्मचारियों को शराब न पीने की शपथ दिलाई है। पश्चिम चंपारण के इस मास्टर जी ने भी यही शपथ ली थी, लेकिन शाम होते होते ये प्रतिज्ञा सिर्फ एक शीशे की बोतल के आगे ढेर हो गई। उधर देश में एक नया कीर्तिमान स्थापित हुआ है। मेघालय देश का पहला राज्य बना है जहां ड्रोन से सफलतापूर्वक दवाओं की डिलीवरी की गई है। इसके अलावा बड़ी खबर यह भी है कि भारत सरकार ने किसानों की एक और अहम मांग मान ली है। जी हां, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि किसान संगठनों ने किसानों द्वारा पराली जलाने को अपराध से मुक्त करने की मांग की थी। भारत सरकार ने भी इस मांग को स्वीकार कर लिया है।
देश के इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सीबीआई को भ्रष्टाचार के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज एसएन शुक्ला पर मुकदमा चलाने की मंजूरी मिल गई है। उन पर अपने आदेशों के जरिए एक निजी मेडिकल कॉलेज को फायदा पहुंचाने का आरोप है। सीबीआई ने भ्रष्टाचार रोकथाम कानून के तहत इस साल 16 अप्रैल को मुकदमा चलाने के लिए हाईकोर्ट से मंजूरी मांगी थी। सीबीआई अब आरोपी जज के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर सकती है। रिटायर्ड जस्टिस शुक्ला के अलावा सीबीआई ने एफआईआर में छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज I am Quddusi, Prasad education trust के भगवान प्रसाद यादव और पलाश यादव, ट्रस्ट और निजी व्यक्तियों भावना पांडे और सुधीर गिरी को भी नामजद किया है। आरोपियों पर भारतीय दंड संहिता की धारा 120 बी, आपराधिक साजिश और भ्रष्टाचार रोकथाम कानून के प्रावधानों के तहत मामला दर्ज किया है। अधिकारियों ने बताया कि ट्रस्ट ने अपने पक्ष में आदेश पाने के लिए एफआईआर में नामजद एक आरोपी को कथित तौर पर घूस दी। हाईकोर्ट की वेबसाइट के अनुसार सीबीआई को कद्दूसी पर मुकदमा चलाने की मंजूरी लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कथित अपराध होने के वक्त वह रिटायर्ड जज थे और वह एक निजी व्यक्ति की हैसियत से इसमें कथित तौर पर शामिल हुए। शुक्ला 5 अक्टूबर 2005 को इलाहाबाद हाईकोर्ट का हिस्सा बने और 17 जुलाई 2020 को रिटायर हुए। उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में पूर्व विधायक दलजीत सिंह के कालू कुआं मोहल्ले में स्थित घर पर पिछले तीन दिनों से ईडी ने डेरा डाल रखा है। पूर्व विधायक सहित परिवार के सभी लोगों को नजरबंद करके इनके मोबाइल और हथियार कब्जे में लेकर लैपटॉप, हार्ड डिस्क केस आदि सर्च किए जा रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक छापामार कार्रवाई में करीब तीन टीमें शामिल है और टीम में 40 सदस्यों की संख्या बताई जा रही है। जांच के दौरान लगभग 22 लाख रुपए नगद और 2 किलो सोना बरामद होने की बात कही जा रही है। इनका एक कंपनी के साथ कई हजार करोड़ का बड़ा टर्नओवर भी पकड़ा गया है। इस मामले में पूर्व विधायक दलजीत सिंह से लगातार पूछताछ की जा रही है। 30 घंटे से चल रही छापेमारी कार्रवाई के बारे में अब तक किसी तरह की जानकारी आधिकारिक तौर पर किसी अधिकारी की ओर से नहीं दी गई है, लेकिन उनके आवास में ईडी के अधिकारियों की उपस्थिति से स्पष्ट है कि ईडी की ओर से गहन जांच पड़ताल जारी है। पूर्व विधायक बालू के अवैध खनन के मामले में पहले से ही सीबीआई की रडार पर है। पहले भी उनसे सीबीआई की ओर से पूछताछ की जा चुकी है। ताजा घटनाक्रम से राजनीतिक क्षेत्र में हड़कंप मच गया है। पूर्व विधायक के करीबियों पर भी नजर रखी जा रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अभी एक दिन पहले राज्य में सभी सरकारी कर्मचारियों को शराब न पीने की शपथ दिलाई है। पश्चिम चंपारण के एक मास्टर जी ने भी यही शपथ ली, लेकिन शाम होते होते ये प्रतिज्ञा सिर्फ एक शीशे की बोतल के आगे ढेर हो गई। मास्टर जी फिलहाल हवालात की हवा खा रहे हैं। यह कहानी है बगहा के पिपरासी थाना क्षेत्र के प्राथमिक विद्यालय कांटीटोला श्रीपत नगर के हेड मास्टर कुंदन कुमार गोंड की।
शुक्रवार सुबह में इन्होंने शपथ ली कि बिहार में किसी को शराब न पीने देंगे और न खुद पिएंगे। इसके बाद शाम में प्रिंसिपल साहब नजदीक में ही पड़ोसी राज्य यूपी निकल गए। वहां जाकर एक बोतल के आगे उनकी शपथ ने सरेंडर कर दिया। मास्टर जी ने यूपी के छतौनी में छिपकर शराब पी। शायद उन्होंने ये सोच लिया कि शपथ तो बिहार में और बिहार के लिए ही है, उसका यूपी से क्या लेना देना। शराब तो मास्टर जी ने यूपी में पी, लेकिन अगले दिन ड्यूटी भी करनी थी तो फिर से बिहार के लिए रवाना हो गए। बॉर्डर पार कर बगहा भी पहुंच गए, लेकिन किसी ने पुलिस को हेडमास्टर साहब की सौगंध के सरेंडर की खबर दे दी। शाम सात बजे बिहार पुलिस ने उन्हें धर लिया। पता चला कि वाकई प्रिंसिपल साहब नशे में थे। इसके बाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। थानेदार के मुताबिक हेडमास्टर कुंदन कुमार गोंड की मेडिकल जांच कराकर उन्हें शनिवार को जेल भेज दिया गया। भारत में भी ड्रोन से सामानों की डिलीवरी शुरू हो रही है। मेघालय देश का पहला राज्य बना है जहां ड्रोन से सफलतापूर्वक दवाओं की डिलीवरी की गई है। मेघालय के पश्चिमी खासी हिल्स जिले में ड्रोन से दवाओं की डिलीवरी की गई। ड्रोन ने 25 मिनट में 25 किलोमीटर का सफर तय कर इतिहास रच दिया। मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा ने इसकी जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि मेघालय के पश्चिमी खासी हिल्स जिला मुख्यालय से 25 किलोमीटर दूर स्थित एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में ड्रोन के जरिए दवाओं की सफलतापूर्वक आपूर्ति शुक्रवार को कराई गई। अपनी तरह के इस पहले कार्यक्रम में ड्रोन ने 25 मिनट से भी कम समय में 25 किलोमीटर की दूरी तय की। यह भारत में अपनी तरह का पहला कार्यक्रम है। मुख्यमंत्री कॉनराड ने अपने सोशल अकाउंट पर लिखा कि ड्रोन तकनीक स्वास्थ्य सेवा के भविष्य को बदल सकती है। यह एक अनूठी परियोजना है जो दुर्गम क्षेत्र में दवाओं की आपूर्ति को सुगम बनाएगी। पिछले महीने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा था कि ड्रोन के जरिए पूर्वोत्तर के दुर्गम इलाकों में कोविड 19 टीके की आपूर्ति की सुविधा के लिए एक पहल शुरू की गई है और यह पहली बार है कि दक्षिण एशिया में मेक इन इंडिया ड्रोन का उपयोग कोविड 19 टीके को 15 किलोमीटर की हवाई दूरी पर स्थित जगह पर 12 से 15 मिनट में पहुंचाने के लिए किया गया है। भारत सरकार ने किसानों की एक और अहम मांग मान ली है। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि किसान संगठनों ने किसानों द्वारा पराली जलाने को अपराध से मुक्त करने की मांग की थी। भारत सरकार ने भी इस मांग को स्वीकार कर लिया है। पराली जलाने को अपराध की श्रेणी से बाहर रखने का फैसला केंद्र ने संसद का शीतकालीन सत्र शुरू होने से दो दिन पहले किया है। इससे पहले तोमर ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फसल विविधीकरण, शून्य बजट खेती और एमएसपी प्रणाली को और पारदर्शी और प्रभावी बनाने के मुद्दों पर विचार विमर्श करने के लिए एक समिति गठित करने की घोषणा की है।
इस कमेटी में किसान संगठनों के प्रतिनिधि होंगे। दूसरी तरफ हरियाणा के गृहमंत्री अनिल विज किसानों पर बर गए। उन्होंने कहा कि किसान आंदोलन को एक साल हो गया, जिसमें पहले तीन कानून वापस लेने की मांग की थी और उस पर प्रधानमंत्री ने तीन कानून वापस कर दिए। उनकी और मांगे हो सकती है, लेकिन पहले उसके लिए प्रधानमंत्री का धन्यवाद तो करो। उसके लिए कोई खुशी नहीं मनाई। आगे आगे मांगे मनवाना आंदोलन की विश्वसनीयता पर सवाल खड़ा होता है। इनका हिडन एजेंडा कोई और लगता है, किसानों के हित से कोई ताल्लुक नहीं लगता है।
हमारी दुनिया अपने आप में अजूबा है। रोज कुछ न कुछ ऐसे प्रमाण सामने आते हैं कि दांतों तले उंगली दबाने मजबूर होना ही पड़ता है। इसी क्रम में पोलैंड में पुरातत्वविदों ने विशाल हाथी दांत से बने 41,500 साल पुराने पेंडेंट के अवशेष खोजे हैं, जिन्हें खास निशानों से सजाया गया है। वहीं दूसरी ओर वैज्ञानिकों ने लैंडर के उपकरणों में से एक का इस्तेमाल करके मंगल का एक नया नक्शा बनाने में कामयाबी हासिल की है। इसी बीच प्रधानमंत्री ने दुनिया के विकसित देशों पर जमकर प्रहार किया है। उन्होंने कहा कि जिन रास्तों और संसाधनों का इस्तेमाल करके उन्होंने खुद तो तरक्की कर ली, लेकिन वे नहीं चाहते कि विकासशील देश भी उन्हीं तरीकों का इस्तेमाल करके आगे बढ़े। उधर विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक सलाहकार समिति ने दक्षिण अफ्रीका में पहली बार सामने आए कोरोना वायरस के नए प्रकार को बेहद तेजी से फैलने वाला चिंताजनक स्वरूप करार दिया है और ग्रीक वर्णमाला के तहत इसे ओमिक्रॉन नाम दिया है। इसके अलावा नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने फिर भारत के साथ सीमा विवाद पर विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में लौटती है तो भारत से लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा के क्षेत्रों को वार्ता के जरिए वापस लेंगे। दुनिया भर की इन पांच खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
पोलैंड के पुरातत्वविदों ने विशाल हाथी दांत से बने 41,500 साल पुराने पेंडेंट के अवशेष खोजे हैं, जिन्हें खास निशानों से सजाया गया है। कहा जा रहा है कि ये रिकॉर्ड में यूरेशिया के आधुनिक मानव द्वारा बनाए गए गहनों का सबसे पुराना नमूना है। पेंडेंट जो अब दो टुकड़ों में है, 2010 में पोलैंड के स्टेजनिया गुफा में किए गए पुरातात्विक उत्खनन के दौरान पाया गया था। वैज्ञानिकों की एक टीम ने बताया कि हाल ही में हुए रेडियो कार्बन से पता चलता है कि यह पेंडेंट 41,500 साल पुराना है। टीम ने एक बयान में कहा कि पेंडेंट की सजावट में एक लूपिंग कर्व में 50 से अधिक पंचर के निशान और दो छेद शामिल हैं। उन्होंने नोट किया कि प्रत्येक पंचर का निशान एक सफल पशु शिकार या चंद्रमा या सूर्य के चक्र का प्रतिनिधित्व करता है। शोधकर्ताओं ने अध्ययन में लिखा कि यह यूरेशिया में अपनी तरह का सबसे पुराना ज्ञात आभूषण है और यह यूरोप में आधुनिक होमोसेपियंस के प्रसार से सीधे जुड़ी एक नई तारीख स्थापित करता है। इटली में बोलोग्ना विश्वविद्यालय में रसायन विज्ञान की प्रोफेसर और अध्ययन की प्रमुख शोधकर्ता सहारा तालामो, जो मानव विकास और रेडियो कार्बन डेटिंग में माहिर है, उन्होंने कहा कि पेंडेंट संभवतः गले में पहना जाता था लेकिन हम इसे लेकर कोई दावा नहीं कर सकते हैं। शोधकर्ताओं ने कहा कि पेंडेंट ऐसे समय में बनाया गया था जब शारीरिक रूप से आधुनिक मानव दुनिया भर में पहली बार गहने और शरीर के आभूषणों के अन्य रूपों का विकास कर रहे थे। मंगल की सतह पर ऊपरी जांच करने के साथ साथ वैज्ञानिकों ने उसकी गहराई में दिलचस्पी दिखाई है। मंगल ग्रह का पहला नक्शा तैयार कर लिया गया है। 2018 में मंगल पर उतरी नासा की इनसाइट जांच का इस्तेमाल करते हुए वैज्ञानिकों ने लैंडर के उपकरणों में एक का इस्तेमाल करके मंगल का एक नया नक्शा बनाने में कामयाबी हासिल की है। इस उपकरण का इस्तेमाल सीधे ग्रहों की सतहों के नीचे देखने के लिए किया जाता है। नक्शा गहरी तलछट की अंधी की परतों के साथ ही ठोस लावा के मोटे जमाव को दिखाता है, जो धूल की 10 फीट मोटी परत में ढका हुआ है। माना जाता है कि तलछट की परत सतह से लगभग 230 फीट नीचे है, जिसके दोनों ओर प्राचीन लेव की एक परत है। वैज्ञानिक यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि यह परत कितनी पुरानी है, लेकिन उनका कहना है कि यह हमें दिखाता है कि उस साइट पर भूवैज्ञानिक इतिहास वास्तव में उससे ही कहीं अधिक जटिल है जितना हमने मूल रूप से सोचा था। यह आशा की जाती है कि यह नई तकनीक वैज्ञानिकों को मंगल ग्रह के बारे में और ज्यादा जानने में मदद करेगी। संभावित रूप से अब यह जानना आसान होगा कि ग्रह की सतह के कुछ मील क्या है। इसी तकनीक का उपयोग करने वाले पिछले अध्ययनों से पता चलता है कि मंगल पर कभी विशाल महासागर और नदियां होती थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विकसित देशों पर निशाना साधते हुए कहा कि उनकी औपनिवेशिक मानसिकता भारत जैसे विकासशील देशों को आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करती है। पीएम ने कहा कि विकसित देशों ने जिन रास्तों और संसाधनों का इस्तेमाल करके खुद तो तरक्की कर ली, लेकिन वे नहीं चाहते कि विकासशील देश भी उन्हीं तरीकों का इस्तेमाल करके आगे बढ़े। मोदी ने कहा कि आज दुनिया में कहीं भी किसी भी देश की कोई कॉलोनी नहीं है, लेकिन औपनिवेशिक मानसिकता अब भी बरकरार है। इस मानसिकता ने कई विकृत विचारों को जन्म दिया है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण विकासशील देशों की प्रगति की राह में अड़चने खड़ा करना है। जिन संसाधनों और रास्तों से पश्चिमी देशों ने विकसित का दर्जा हासिल किया, आज विकासशील देशों को उन्हीं संसाधनों और उन्हीं रास्तों का इस्तेमाल करने से रोकने की कोशिश हो रही है। इसका सबसे स्पष्ट उदाहरण हमें विकासशील देशों की विकास यात्राओं में आ रही बाधाओं में दिखता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि औपनिवेशिक मानसिकता का एजेंडा ही विकासशील देशों की प्रगति को रोकना है। पर्यावरण के मुद्दे को हाईजैक कर इस मकसद को हासिल करने की कोशिशें हो रही है। उन्होंने कहा कि कुछ हफ्ते पहले क्लाइमेट चेंज पर हुए कॉन्फ्रेंस में इसका जीता जागता उदाहरण देखने को मिला था।
विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक सलाहकार समिति ने दक्षिण अफ्रीका में पहली बार सामने आए कोरोना वायरस के नए प्रकार को बेहद तेजी से फैलने वाला चिंताजनक स्वरूप करार दिया है और ग्रीक वर्णमाला के तहत इसे ओमिक्रॉन नाम दिया है। पिछले कुछ महीनों में वायरस के नए प्रकार के वर्गीकरण में पहली बार की गई है। इसी वर्ग में कोरोना वायरस के डेल्टा प्रकार को भी रखा गया था, जिसका प्रसार दुनिया भर में हुआ था। तेजी से फैलने वाले वेरिएंट के सामने आने के बाद से यह डर बढ़ गया है कि यह संभावित रूप से ज्यादा खतरनाक हो सकता है। ओमिक्रॉन की वजह से कई देशों को प्रभावित क्षेत्रों से यात्रा पर प्रतिबंध लगाने के लिए मजबूर होना पड़ा है। इससे दुनिया भर के शेयर बाजारों में तेजी से गिरावट आई है। इस वेरिएंट की घोषणा गुरुवार को साउथ अफ्रीका में वैज्ञानिक ने की थी। अब यह दो अन्य देशों, इजराइल और बेल्जियम में भी पाया गया है। इससे पहले बोत्सवाना और हांगकांग में इसके मामले सामने आ चुके हैं। WHO का कहना है कि अब तक वेरिएंट के लगभग 100 जीनोम अनुक्रमों की सूचना मिली है। गौर करने वाली बात यह है कि कई संक्रमित व्यक्तियों को पूरी तरह से वैक्सीन लग चुकी थी, जिसे वैक्सीन की बूस्टर डोज भी दी जा चुकी है। यह संकेत है कि इस वेरिएंट के खिलाफ वैक्सीन की प्रभाविकता पर भी असर पड़ सकता है। नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री और मुख्य विपक्षी दल सीपीएन-यूएमएल के अध्यक्ष केपी शर्मा ओली ने भारत से सीमा विवाद पर विवादित बयान दिया है। उन्होंने वादा किया है कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में लौटती है तो वह भारत के लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा के क्षेत्रों को वार्ता के जरिए वापस ले लेंगे। बता दें कि लिपुलेख दर्रा कालापानी के पास एक सुपुर्द पश्चिम बिंदु पर स्थित है। यह नेपाल और भारत के बीच एक विवादित सीमा क्षेत्र है। भारत और नेपाल दोनों कालापानी को अपने क्षेत्र के अभिन्न अंग के रूप में दावा करते हैं। भारत उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के हिस्से के रूप में और नेपाल धारचूला जिले के हिस्से के रूप में इस पर दावा करता है। ओली ने दावा किया है कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में वापस आती है तो वह भारत से बातचीत के माध्यम से लिम्पियाधुरा, कालापानी और लिपुलेख जैसे विवादित क्षेत्रों को वापस ले लेगी। हालांकि हम बातचीत के जरिए समस्याओं के समाधान के पक्ष में हैं, न कि पड़ोसियों से दुश्मनी करके। बता दें कि भारत द्वारा उत्तराखंड में लिपुलेख दर्रे को धारचूला से जोड़ने वाली 80 किलोमीटर लंबी रणनीति रूप से महत्वपूर्ण सड़क 8 मई 2020 को खोले जाने के बाद द्विपक्षीय संबंध तनावपूर्ण हो गए थे। कुछ दिनों बाद नेपाल लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा को अपने क्षेत्रों के रूप में दिखाते हुए एक नया नक्शा लेकर आया। भारत ने इस कदम पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news.